Everyone, welcome to AnubhaSTUDYFacts. आज हम SCIENCE की TEST SERIES08 करने वाले हैं गाइस। ये आपको SI, PSC, जेल प्रहरी, पुलिस कांस्टेबल, Paramedical, CTET, KVS, ANM, जेल डिपार्टमेंट, platoon commander या फिर एसएससी, सीएचएसएल जैसे एग्जाम्स जहाँ पर SCIENCE पोर्शन पूछा जाता है, ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। फर्स्ट क्वेश्चन है the main active constituent of tea and coffees. चाय व कॉफी में मुख्यतः कौन सा सक्रिय तत्व पाया जाता है? एस्प्रिन, निकोटीन, क्लोरोफिल या फिर कैफीन। तो गाइस कौन सा पाया जाता है? कैफीन। याद रखिएगा कैफीन चाय व कॉफी में मेनली पाया जाता है। नेक्स्ट है the main use of magnesia is an प्रतिजैविक के रूप में, दर्द निवारक के रूप में, रोगाणुरोधक के रूप में या फिर हल्की रेचक औषधि के रूप में। तो क्या होगा? हल्की रेचक औषधि के रूप में। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा गाइस। फिर बात करते हैं the effective radius of atom. परमाणु की प्रभावी त्रिज्या क्या होती है? Ten to the power minus six metre, ten to the power minus fourteen, ten to the power minus ten और ten to the power minus fifteen. तो गाइज हमसे क्या पूछी? एटम की पूछी, तो ten to the power minus ten metre, याद रखिएगा। नेक्स्ट है the atmosphere exert enormous pressure on us but we don't feel it. जो वायुमंडल है वो हमारे ऊपर अत्यधिक दाब डालता है, फिर भी हमें महसूस क्यों नहीं होता? हमारे सर का पृष्ठीय क्षेत्रफल बहुत कम होता है, हमारी अस्थियां बहुत मजबूत हैं तो इस दाब को वहन कर लेंगी। फिर हमारा रक्त दाब जो होता है वो वायुमंडलीय दाब से हल्का सा अधिक होता है। ये बिल्कुल सही ऑप्शन है गाइस कि जो हमारा ब्लड का जो प्रेशर होता है तो वो क्या होता है? हल्का सा ज्यादा होता है। किससे? एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। नेक्स्ट है the first organic compound to be synthesised in the laboratory was. जो प्रयोगशाला में सबसे पहले जो कार्बनिक यौगिक बना था वो क्या था? यूरिया था, टार्ट्रिक एसिड था, एथिलीन था या फिर एसिटिक एसिड था। तो क्या था गाइस? यूरिया। याद रखिएगा ये अच्छा क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में देखने को मिलता है। फिर है the national chemical laboratory situated in, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ है? न्यू दिल्ली, पुणे, बैंगलोर या फिर पटना। तो कहाँ है गाइस? पुणे। इस तरीके से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो अब आपको इस सीरीज से ये पता लग जाएगा कि क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं। नेक्स्ट है a little ether on the palm gives a cooling sensation because.
क्यों? जो छोटी सी जो ईथर की अगर मात्रा हथेली पर रख दें तो वो ठंडक प्रदान करती है। क्यों? त्वचा के छिद्रों में प्रवेश करता है, एक ठंडा द्रव है, वाष्पीकरण के कारण या फिर हथेली पर संघनित हो जाता है तो एवोपोरेशन के कारण, वाष्पीकरण के कारण। नेक्स्ट है one of the organs excrete water, fat and various catabolic wastage, तो लंग्स या फिर स्किन या फिर स्वेट ग्लैंड्स कर लीजिएगा और स्प्लीन, तो इसका जो सही आंसर है वो स्किन है। सलाइवरी ग्लैंड्स वो बायोमिस्टिक टाइप हो गया है। नेक्स्ट है palaeontology is the study of, palaeontology किसका अध्ययन है? बोन्स का, प्राइमेट का, फॉसिल्स का या फिर वर्ड्स का? तो किसका है? फॉसिल्स का अध्ययन क्या कहलाता है गाइस? पैलेंटोलॉजी। ये आपसे रिवर्स में भी पूछ सकता है पैलेंटोलॉजी किसका है, तो फॉसिल्स का, और फॉसिल्स का अध्ययन क्या कहलाता है, तो पैलेंटोलॉजी। नेक्स्ट है the purest form of water is समुद्री जल, आसुत जल, नल का पानी या वर्षा का पानी। तो जो डिस्टिल्ड वाटर होता है या आसुत जल होता है वो सबसे प्योर वाटर होता है। नेक्स्ट है in cactus the spines are modified, जो कैक्टस है नागफनी के पौधे में कांटे किसका रूपांतरण होता है, तो फल का, तने का, पत्तियों का या फिर कलियों का, तो लीव्स का। लीव्स का क्यों होता है गाइस? क्योंकि वहां पर क्या होता है, रेगिस्तान में पानी की कमी होती है, तो वाष्पीकरण को रोकने के लिए जो पत्तियां होती हैं वो कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं। नेक्स्ट है in which of the following is sex determined by environment, निम्न में से किसमें वातावरण के अनुसार लिंग निर्धारण होगा? मक्का, पपीता, बोनेलिया फिर मधुमक्खी। तो किसमें होगा गाइस? बोनेलिया में। याद रखिएगा बोनेलिया में जो होता है वो सेक्स डिटर्मिनेशन किसके द्वारा होता है? एनवायरनमेंट के द्वारा। नेक्स्ट है balance fertiliser for plant is, एक पादप के लिए उपयुक्त सबसे संतुलित उर्वरक कौन सा है? यूरिया, मिश्रित खाद, चूने का सुपर फॉस्फेट या फिर अमोनिया सल्फेट। तो जो गाइस कंपोस्ट है, आपने अपने प्रीवियस क्लासेस जो है उसमें पढ़ा होगा कि जो कंपोस्ट है वो सबसे बढ़िया खाद मानी जाती है। Which one of the following is a false fruit, हमने ट्रू फ्रूट पढ़ा, पढ़ा था जिसमें हमने नारियल के बारे में पढ़ा था। आज हम असत्य फल पढ़ेंगे। क्या है? चेरी, तरबूज, सेब या नींबू? तो एप्पल। एप्पल क्या है गाइस? असत्य फल है। और एक जो हमने सेशन करा था उसमें हमने सत्य फल के बारे में पढ़ा था, वो था नारियल। नेक्स्ट है बहुत सारे कवक हैं जो मानव में रोग उत्पन्न करते हैं, निम्न में से कौन सा कवक रोग उत्पन्न कर सकता है? राइजोपस, पक्षीनिया, एस्परजिलस या फिर एगेरिकस। तो गाइस जो एस्परजिलस है वो मानव में जो रोग उत्पन्न करने वाले जो कवक होते हैं वो क्या होते हैं? एस्परजिलस होते हैं। फिर है which of the following cell organelle is involved in respiration, ये हमने पढ़ा है कौ, कौन सा कोशिकांग है जो श्वसन में भाग लेता है? न्यूक्लियस, क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया या फिर राइबोसोम। तो जो माइटोकॉन्ड्रिया उसे क्या कहते हैं guys? Power house of cell कहते हैं। ये हमने सेल में बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। SCIENCE FULL COURSE BY AnubhaSTUDYFacts आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
Which of the following electromagnetic waves has the longest wavelength? जो सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ है वो किसकी है? गामा की या फिर लाइट रेज की, पराबैंगनी की या फिर इंफ्रारेड की? तो किसकी है गाइस? इंफ्रारेड की। सबसे ज्यादा अगर वेवलेंथ की बात की जाए। स्वेट कंटेंट, पसीने में क्या होता है? शुद्ध जल, फॉस्फोरिक एसिड, कैल्शियम फॉस्फेट जल या फिर जल लवण और अपशिष्ट पदार्थ। तो क्या होगा? जल लवण और अपशिष्ट पदार्थ, water, salt and waste material या फिर waste matter present in sweat. फिर है वाटर स्टोर्ड इन अर्थनवेयर, मतलब जो एक मटका है, मटके के अंदर जो जल रहता है वो ठंडा क्यों रहता है? छोटे छिद्रों से जल वाष्पित हो जाता है, मटका ऊष्मा का अच्छा विकिरण करता है, मटका जल की ऊष्मा को अवशोषित कर लेता है या फिर मटके की ऊष्मा धारता अच्छी होती है। तो जो छोटे छिद्र होते हैं उससे जल वाष्पीकृत होता रहता है। और आपने पढ़ा होगा कि जो एवोपोरेशन या जो वाष्पीकरण की प्रक्रिया होती है वो हमारी बॉडी को भी ठंडा रखने का काम करती है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? छोटे छिद्रों से जल वाष्पित हो जाता है। इसी तरीके से क्वेश्चंस गाइज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ये 1000 एमसीक्यू की एक सीरीज है। नेक्स्ट है प्रोकैरियोट इज, सबसे प्राचीन बहुकोशिकीय जीव है, एक हार्ड फल है, यह एक जीव जिसकी कोशिकाओं में झिल्ली रहित केंद्रक पाया जाता है। तो ये बिल्कुल सही है गाइज, हमने सेल में प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल्स के बारे में डिस्कस किया है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो गाइज यहाँ पर हमने अपने क्वेश्चंस को डिस्कस करा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट कर कर बताना और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। Thanks for watching this video.